Hey guys, welcome back to my channel Tanya's Glam Creation और मैं हूँ Tanya So guys, winters आ चुका है, winters has been started and that's why I have decided to share some videos with you all specially for winters Yes guys, मैं कुछ winter special videos आप लोग के साथ share करने वाली हूँ and that's why I thought कि एक series start किया जाए जो कि है hashtag winter care series इस series के अंदर मैं वो सारे videos आप लोग के साथ share करूँगी जो कि सिर्फ और सिर्फ winters के लिए ही होगा and ये series guys, मैं आज से ही start कर रही हूँ क्योंकि आज का जो video है वो भी winters के लिए ही है आज मैं आप लोग के साथ share करूँगी my top 6 lip balm under rupees 10 winters में हम लोग के lips कितना dry हो जाता है आप लोग को पता हूँगा guys किसी किसी के lips तो bleed भी करते है इसलिए it's very important to use a good lip balm whenever we feel dryness on our lips इसलिए मैं आज आप लोग के साथ कुछ lip balm share करूँगी जो कि बहुत ही helpful है बहुत ही अच्छे से work करता है जो कि हम लोग के lips को moisturize रखता है soft and supple रखता है dryness दूर करता है and I think आज का ये वीडियो especially teenagers and students लोग के लिए बहुत ही helpful होने वाला है क्योंकि students लोग के लिए pocket friendly products बहुत ही helpful रहता है and guys और एक बात मैं आप लोग को से कहना चाती हूँ कि ये जो lip balms है भले ही ये बहुत affordable है पर ऐसा बिल्कुल भी मत समझेगा कि ये lip balms affordable है इसका मतलब ये work नहीं करता है these lip balms work amazingly guys believe me मैं खुद इन्हें use की हूँ इसलिए मैं आप लोग के साथ भी share कर रही हूँ so अगर आप लोग देखना चाते है कि कौन-कौन से है वो lip balms then please keep on watching and ये वीडियो प्लीज एन तक देखिएगा guys अगर आप लोग को लगता है कि ये वीडियो आप लोग के लिए helpful है इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा उसके साथ साथ make sure मेरी चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लिए नीचे उस रेड कलर सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके और उसके ठीक बगल में एक छोटा सा नोटिफिकेशन बेल आइकन भी होगा उस भी जरूर प्रेस करिएगा तक कि आप लोग मेरे आने वाले कोई भी वीडियोस मिस ना करें so now without further ado let's get started to the video so guys सबसे पहला जो लिब बाम मैं आप लोग के साथ शेयर करना चाहती हो वह है यह वाला लिब बाम यह है Blue Heaven का strawberry flavor लिब बाम जैसे कि आप लोग देख सकते हो इसका packaging भी कुछ strawberry जैसा ही है बहुत ही cute packaging है इसका यह अंदर से कुछ इस तरीके का है इसे apply करने के बाद यह हलका सा एक tint देता है और इसका smell है guys awesome मुझे इसका smell बहुत ज्यादा पसंद है एकदम strawberry जैसा ही smell करता है इसे apply करते हूँ तो मुझे लगता है कि कोई strawberry लेके ही मैं अपने lips पे लगा रही हूँ बहुत ही पसंद है मुझे इसका smell and इसका जो shelf life है वो है 5 years आप लोग इसे 5 years तक use कर सकते है easily and इसका जो quantity है वो 4 grams of quantity मिलता है yes 4 grams of quantity है and इसका price only 10 rupees है बहुत ही अच्छा lip balm है guys and यह कुछ इस तरीके से खुलता है and बंद होता है बहुत ही convenient to use है आप लोग इसे easily अपने bag में भी carry कर सकते हैं so affordable range में यह बहुत ही अच्छा एक lip balm है guys यह lip balm आपके lips को बहुत ही अच्छे से moisturize रखता है and यह जो lip balm है guys इसे मैं कई बार use कर चुकी हूँ अपने makeup tutorials में अगर आप मेरे videos देखते हो तो आपको नहीं ही पता होगा so yeah this is the first lip balm so guys second lip balm जो मैं आप लोग के साथ share करना चाहती हूँ वो है यह वाला lip balm यह है bio fresh का pure herbal strawberry lip balm and इसका भी price only 10 rupees है and इसको मैं आप लोग को खोल के दिखाती हूँ आप लोग देख सकते हो यह light pink color का है and यह lip balm भी बहुत ही moisturizing है and इसे आप जब लगाओगे यह भी हलका सा tint देता है एक्तम minimal दिखेगा भी नहीं पर इसका जो smell है guys बहुत अच्छा है इसका भी smell मुझे बहुत पसंद है actually strawberry lip balm का smell बहुत ज्यादा ही अच्छा होता है so yeah इसका जो shelf life है guys वो 3 years है आप लोग इसे आराम से 3 साल तक use कर सकते हैं पर अगर आप लोग इसे daily use करोगे तो बहुत पहले ही खतम हो जाएगा 3 साल का तो सवाली नहीं पैदा होता है so yeah पर यह सच में बहुत अच्छा lip balm है guys बहुत अच्छे से आपके lips को moisturize रखेगा in fact मैं इसे इतना use की हूँ आप लोग देखो यहाँ से पुरा खाली हो चुका है मैं इसे बहुत बाँ use की हूँ and जब भी मैं इसे use की हूँ मेरा lips बहुत ही moisturized feel किया है मेरा lips एकदम soft and supple रहा है so according to the price range यह बहुत ही अच्छा एक lip balm है guys and guys इस lip balm के बारे में मैं और एक बात कहना चाहूँगी कि इसे apply करने के लिए थोड़ा सा ही quantity काफी होता है ऐसा नहीं है कि apply करने के लिए बहुत ज्यादा आपको लेना है और apply करना है आप थोड़ा सा quantity लोगे और आपका काम बन जाएगा आप लोग देखो मैं पहले भी आप लोगो देखा क्यों कि मैं बहुत बार यूस की हूँ इसको और मेरा यहां से खाली हो चुका है पर यहां पे इतना है क्योंकि मैं थोड़ा सा ही लेती हूँ और मेरा lips एकदम moisturized रहता है यह लिब बाम एक बहुत अच्छा option है आप लोग अगर चाहे तो easily इसे try कर सकते हैं यह लिब बाम इसके बारे में तो सबको पता है आप लोगों को भी पता होगा पर फिल भी मैं इसे आप लोग के साथ share करे हूँ क्योंकि as a lip balm this is a very good option यह सिर्फ 5 रुपीज में मिलता है जैसे कि आप लोग देख सकते हो क्योंकि यह एकदम छोटा सा bottle है यह एक बहुत ही useful product है इसके कई सारे users होता है और उनी users में से एक use होता है lip balm की इसे आप लोग easily as a lip balm यूज कर सकते है इसे यूज करने से आपके फटे हुए होत एकदम soft and supple बन जाएंगे so this is a very good option guys and जैसे कि मैं आप लोग को already बता चुके हूँ कि यह एकदम छोटा सा bottle है इसलिए इसमे 7 grams of quantity मिलता है and इसका shelf life है 3 years आप लोग इसे 3 साल तक आराम से use कर सकते है and इसे भी use करने के लिए थोड़ा सा ही amount चाहिए होता है so guys इसके बारे में और मैं ज्यादा कुछ नहीं बता रही हूँ क्योंकि यह एक बहुती common product है and इसके बारे में सबको पता रहता है and I know आप लोगों को भी पता होगा इसलिए so yeah this is the third one so guys the fourth lip balm which I want to share with you all is this one यह है आयूर हर्बल्स की lip balm यह भी strawberry flavor का ही है and guys आप लोगों को मैं अलुड़ी बता चुकी हूँ कि strawberry flavor वाला lip balm मुझे बहुत पसंद होता है क्योंकि उसका जो smell होता है मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगता है आयूर का जो brand है guys यह काफी renowned है क्योंकि यह बहुत पुराना brand है आप लोगों को पता होगा and आयूर हर्बल्स के जो products है मुझे personally बहुत अच्छा लगता है क्योंकि मुझे बहुत अच्छा से suit करता है that's why and आयूर के हर एक product बहुत ही reasonable price में available रहता है and वैसे ही यह lip balm भी है इसका price only 10 rupees है and अगर मैं इसके packaging के बारे में बात करूँ तो आप लोग देख सकते हो guys बहुत ही cute packaging है एक छोटा सा cute सा tub में आता है and आप लोगो इसको इस तरह से rotate करके खोलना पड़ेगा and product कुछ इस तरीके का है light pink color का product है as because it is a strawberry flavored lip balm that's why and ये lip balm आपके lips से काफी moisturizing भी है and guys अगर मैं इसके quantity के बारे में बात करूँ तो हमें 8 grams of quantity मिलता है इसमे and इसका shelf like 3 years है आप लोग इसे आराम से 3 साल तक use कर सकते है and this is a very good product guys according to its price range बहुत अच्छे से work करता है you guys should try this this is a highly recommended product guys मुझे पता है अगर आप लोग इसे use करेंगे तो आप लोगों को भी surely पसंद आएगा so this is the fourth one so guys the fourth product which I am going to talk about is this one यह है इमामी वैसो केर हर्बल पेट्रोलियम जेली यह भी एक पेट्रोलियम जेली है guys पर यह इमामी के तरफ से है and इसका भी price 5 rupees है यह भी काफी अच्छा product है and यह आपके lips को अच्छे से hydrated रखता है moisturize रखता है आपके lips के हर dryness को दूर करता है so this is also a very good option and इसका जो shelf life है वो भी 3 years है guys आप लोग इसे भी 3 साल तक आराम से use कर सकते है and इसका जो quantity है वो 8 ml है 8 ml का quantity हम लोग को मिल रहा है और इसका price मैं बता चुकी हूँ 5 rupees है अगर मैं इसके packaging के बारे में बात करूँ तो आप लोग देखी सकते हो कि एक एकदम simple packaging है इसका and आप लोग को इसको इस तरह से खोलना है and इसका जो color है वो कुछ इस तरीके का है एकदम light green color का है क्योंकि इसमें aloe vera है और उसके साथ साथ और भी कई herbs है क्योंकि यहां पर रिखा हुआ है herbal petroleum jelly with herbs बहुत ही प्यारा इसका color है जैसे कि आप लोग देखे सकते हो and इसका जो smell है गाईस वो भी बहुत अच्छा है बहुत refreshing smell है मुझे काफी अच्छा लगा इसका smell so आप लोग इसे आराम से as a lip balm यूज कर सकते है so this is the fifth one so the sixth and last product which I am going to talk about is this one यह है boroline and इसका price only 10 rupees है guys यह एक amazing product है अपके फटे हुए होट को heal करने के लिए बहुत ही amazingly work करता है पर एक बात मैं आप लोगों से कहना चाहूंगी कि यह जो product है इसे apply करके आप लोग बाहर नहीं जा सकेंगे क्योंकि इसका जो consistency है वो बहुत ही ठीक है इसलिए इसको apply करके बाहर निकलने के वज़े आप लोग अगर इसको रात को सोने से पहले आपके lips पे apply करके सोएंगे तो जब आप सुबह को उठेंगे तो आपको difference नजर में आएगा आपके जो lips है वो एकदम soft हो जाएंगे एकदम clean हो जाएगा जितना भी dryness रहता है आपके lips में वो सब दूर हो जाएगा बहुत ही अच्छा product है guys specially winters के लिए क्योंकि winters में हम लोग का जो lips होता है वो ज्यादा ही dry हो जाता है ज्यादा ही chapped हो जाता है इसके लिए boraline is a very good option इसका जो quantity है guys वो 6 grams है so 10 rupees में हमें 6 grams का quantity में ला है which is not at all bad अगर आपके lips बहुत ज्यादा dry है chapped है अगर आपके lips bleed करता है then आपको ये जरूर use करना चाहिए ये बहुत ही अच्छा product है बहुत अच्छे से आपके lips को heal कर देगा क्योंकि मैं जब भी सोने जाती हूँ रात को सोने से पहले हमेशा boraline apply करके ही सोती हूँ अपने lips with that's why I know कि how amazingly it works this is a really very good product guys so अगर आप लोग चाहे इसे जरूर try करके देख सकते हैं so guys that's all for today's video यही था आज का video I hope आप लोग के लिए ये video helpful रहेगा आप लोग को ये video पसंद आएगा अगर सच में ये video आप लोग के लिए helpful रहे दिन इस video को like and share जरूर किजिएगा मैं इस video को यह पर खतम करते हूँ फिर मिलती हूँ बहुत जल्दी मेरी next video के साथ till then bye bye take care see you and stay blessed